नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ओनली pcs पे। देखिए, अभी कोरोना का संकट चल रहा है, इस संकट से इन परीक्षाओं पे क्या असर पड़ेगा उसके बारे में हमें चर्चा करनी है। बहुत सारी न्यूज़ आ रही है, बहुत सारे लोग आंतरिक सूत्रों से बता रहे हैं, लेकिन ऐसे सूत्र आपको मिलेंगे कहाँ से? आप भी इस बात को समझ सकते हैं कि जब आयोग बंद चल रहा है तो ऐसी सूचनाएँ आपको मिलेंगी कहाँ से कि एग्ज़ाम होगा कि नहीं होगा। उसको हम आधार बना बना सकते हैं आप कोरोना संकट को लेके इस समय की परिस्थिति क्या है। तो देखिए, सबसे पहले बात करते हैं UPPCS मेंस की। तो देखिए, इस समय कोरोना कोई कंट्रोल में नहीं है, केस दिन पे दिन बढ़ ही रहे हैं और स्टेज टू कोरोना की जो स्टेज होती है उसमें दो से तीन के बीच में स्टेज में भारत चल रहा है और पूरा विश्व ही इससे परेशान है। तो 20 अप्रैल से जो होने वाला था ये तो होने वाला है नहीं है एग्ज़ाम। देखिए, 14 तक लॉकडाउन है ही है और परिस्थितियाँ 99% बन रही हैं कि लॉकडाउन आगे बढ़ेगा और ना भी बढ़ा तो भी पूरी तरीके से इंडिया ओपन नहीं होगा। इससे फ़ेज़ वाइज मैनर में खोलने की बात की गई है, तो कुछ चीज़ों को धीमे धीमे खोलेंगे तो उससे आपको ट्रेवल भी करना रहता है एग्ज़ाम देने के लिए, प्लस आयोग को भी तैयारी करनी है, उससे भी बजट चाहिए रहता है परीक्षा कंडक्ट कराने के लिए, पेपर भी सेट करना रहता है, तो पेपर ये सारी चीज़ें इतनी जल्दी आसानी से नहीं हो जाती हैं, फॉर्म भी भराना पड़ता है। तो आप बताइए, पेपर सेट करने के लिए इन सब के लिए आयोग को भी तो कम से कम एक महीने का समय चाहिए रहता है। तो ये परीक्षाएँ देखिए कैसे हो जाएंगी। तो UPPCS मेंस तो इस समय होने वाला है नहीं है, ये तो एग्ज़ाम भूल जाइए आप। और रही बात RO-ARO 2016 की, तो देखिए तीन मई को ये प्रस्तावित है एग्ज़ाम। अब इस पर क्या होगा कि तीन अभी अगर ये फेज़ वाइज मैनर में भी खोलेंगे तो देखिए ट्रैवलिंग की व्यवस्था नहीं हो पाएगी, लोग अपने अपने स्थान पर जा चुके हैं तो वो वहाँ से कैसे कवर होंगे। एक कोई अदर स्टेट से भी आते हैं लोग देने, तो वो स्टेट की बाउंड्री तो ब्लॉक ही कर रखी है और जहाँ तक है स्टेट के अंदर भी, राज्य के अंदर भी आपको आने जाने नहीं दिया जा रहा है, तो आप कैसे एग्ज़ाम दे पाएंगे। इसके साथ साथ में जो भी वहाँ पे व्यवस्था करते हैं, जो भी परीक्षा कंडक्ट कराने के लिए सुविधाएं होती हैं, आपकी प्रशासनिक सेवा से लेके आपके जो भी विद्यालयों के टीचर रहते हैं, वो सब इस समय छुट्टियों पे चल रहे हैं। इतनी जल्दी सारी चीज़ें अवेलेबल कैसे हो जाएंगी? तो ये तीन मई का भी एग्ज़ाम आपका होने वाला नहीं है, ये दोनों एग्ज़ाम आपके कैंसिल होंगे। और BEO एग्ज़ाम की डेट भी आपकी जून के बाद ही आ सकती है, अभी कोई डेट इसकी नहीं आएगी। और रही बात UPPCS प्री 2020 की, तो देखिए ये एग्ज़ाम अपने समय पे हो सकता है। UPPCS प्री 2020 ये अपने समय पे हो सकता है, क्योंकि अभी काफ़ी समय है जब तक कोरोना को कंट्रोल किया जा सकता है। तो ये चीज़ें हैं इनके बारे में। अब ये केवल एक सूचना थी। अब इस बीच में आप क्या करेंगे, क्योंकि मैक्सिमम लोग अपने अपने जहाँ भी तैयारी करते थे वहाँ से सब लोग अपने घर जा चुके हैं। अब इस समय को आप कैसे बिताएंगे?
क्या घर पे आप पढ़ सकते हैं? तो देखिए, जो भी बुक ले गए, सारा मटेरियल तो ले जाना संभव नहीं है। जो भी आपके पास है उसको अच्छे से पढ़िए, रेफरेंस बुक इस समय अच्छे से पढ़िए और एनसीईआरटी को फॉलो करिए। इस समय आपको समय मिला है तो इसका यूटिलाइजेशन अच्छे से हो सकता है। अगर आपको भी पता है यूपीएससी को फॉलो कर रहा है, UPPCS का आयोग यूपीएससी के तर्ज पे पेपर बना रहा है, वहीं से सेट करा रहा है। अब तो इसके लिए आपको जो समय मिला है वो एनसीईआरटी को आप एक दो महीने में कवर कर सकते हैं। इस समय को प्रॉपर यूटिलाइज इसका हो सकता है। तो आप ऑनलाइन भी हेल्प ले लीजिए, ऑनलाइन भी बहुत सारे चैनलों पे एनसीईआरटी पढ़ी है, वहाँ से भी पढ़ सकते हैं अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है। आप जो रेफरेंस बुक है सब्जेक्ट वाइज उनको भी इस समय स्टडी करिए अच्छे से, तो जो समय मिला है उसका अच्छे से यूटिलाइज करिए, क्योंकि एग्ज़ाम आज नहीं होगा तो एक महीने बाद, दो महीने बाद, यानी कि जून के बाद तो होने ही होने हैं एग्ज़ाम, तो तब तक सारी चीज़ें कंट्रोल में आ जाएंगी। तो आपको समय मिल गया पर्याप्त और आपकी तैयारी बेहतर हो सकती है। ठीक है, तो इस दिशा में आप आगे बढ़िए। ठीक है, इसमें इतना ही था। Thank you, thank you so much.